किसान अंदोलन के 50 दिन पूरे हो चुके हैं दिल्ली की सीमा पर किसान लगातार डटे हुए हैं इस भी सरकार के साथ कई दौर की वारता हो चुकी है मामला सुप्रिम कोर तक पहुचा लेकिन कोई रास्ता निकलता नहीं दिख रहा हमारे साथ मौजूद है योगेंद पहुचार से सुप्रिम कोर तक मामला गया उसे लेकर जो कमीटी बनाएगी उस पर भी सवाल खड़े हो रहा है यह कहता है हासिक अंदोलन है इतिहासिक सिर्फ इस माइने में नहीं कि लाखों किसान आके दिल्ली में बैठे हैं इतिहासिक इस माइने में भी कि ये किसान सिर रहा है इतिहासिक इस माइने में कि जिन मद्दों पर लड़ाए हो रही है वो मुद्द सचमुच इस देश में भी किसानी का भविश्य तैकरने वाले हैं और इतिहासिक इस माइने में कि पचास दिन हो गये ہیں ऐसा संग्ःष इतना बड़ा जनांदोलन कम से कम मैंने अपनी आग से कभी नहीं देखा इसलिए इस आंदूलन का भविश्य तेह करने में देश की तमाम ताकतें अब आ गई है सत्ता है और सत्ता के पीछे जो पूंजी की सत्ता है वो भी है इन दोनों से आज मकाबला है किसान आंदूलन का मुझे विश्वास है कि चाहे लंबा खिचे लेकिन ये आंदूलन किसानों के लिए भविश्य की एक सकारात्मक दिशा लेके जाएगा किसानों में वो चेतना जगाएगा किसानों में वो संगठन बजाएगा किसानों में वो आवाज उठाएगा जिसके किसानों को बहुत वक्त से जरूर नहीं थी आपने जो कहा कि तमाम ताकते आच चुकी हैं क्या ये ताकते दोनों तरफ हैं ये इस मायने में सवाल है कि जो अभी तक सवाल उठ रहे हैं आप लोग की तरफ से सवाल उठाए गए कि तमाम दलों के निताई से लेकर कह रहे हैं कि खालिस्तानी ताकते हैं इस अंदोलन के पीछे लेकिन भी जो सुप्रिम कोर्ट तक मामला गया उसमें आटार्नी जनरल की तरफ से बात कहे गई कि कहीं ने कहीं इसके पीछे फ्रिंज एलिमेंट हैं खालिस्तानी लोग हैं उन्होंने जो कहा कोर्ट में वो था कि इन लोगों ने इन्फिल्ट्रेट किया है इनके पीछे नहीं है एक तो होता है आप कहें कि इस अंदोलन के पीछे वास्तों में जो सही ताकत है वो कुछ और है जैसे मुझे लगता है सरकार जो इन कानूनों का विरोध कर रही है उसके पीछे जो सही ताकत है वो इस देश के बड़े-बड़े कॉर्पोरेट घराने है जो एटार्नी जनरल ने कहा है वो यह है कि इसमें कुछ लोग गुस्पैट कर गए है गुस्पैट कर गए है तो आप पकड़ो ना बताओ ना हमने पहले दिन से वो जब शम्भू बार्डर पर जब हुआ था चंदिगर के नजदी उस दिन से हमने इस किसी भी ऐलिमेंट को आंदोलन से दूर रखा है बाहर रखा है बिल्कुल स्पष्ट कहा है कि ऐसे किसी अलगावबादी ताकत का इस आंदोलन में कोई हाथ नहीं हो सकता कई लोग जो हमारे साथ जुड सकते थे उनको हमने जुडने नहीं दिया कहा कि नहीं हमें आपकी मदद की जरूरत नहीं है चुकि हम ये हमारे देश का आंदोलन है, देश के भीतर चलेगा, देश में हमें इसे चलाना है और इस आंदोलन से ये देश मजबूत होगा, कमजोड नहीं होगा हमारी तरफ से बिल्कुल स्पष्ट है कि ऐसे किसी संगठन से कोई लेना देना नहीं है अगर अटॉर्णी जनरल ये दिखा सकें कि इस अंदोलन के निच्छित्व में इस अंदोलन को चलाने वाले लोगों में, कमेटियों में इस अंदोलन के निर्णे की प्रक्रिया में ऐसे किसी ऐलिमेंट का हाथ है तो दिखाएं आप तो कि सरकार से लगातार वारता हो रही है बीच-बीच में बयान भी आ रहे हैं सरकार से जुड़े लोगों के खास दोर पे जो रक्षा मंतरी राजनाज सिंग का एक बयान आया कि किसानों के साथ खड़ी है सरकार जो भी मुद्दा होगा मिल बैठकर सुल्या लेंगे लेकिन आटार्नी जनरल की बात चुकी सरकार की बात होती है तो इस दो तरफा बातें एक साथ चल रही है सरकार से जुड़े लोगों कुछ और कह रहे हैं कृशी मंत्री कहते हैं किसानों ने इतना अभूत पूर्व शांती मैं अंदोलन चलाया है मैं इसका बहुत आपका धन्यवाद करता हूँ और दूसी तरफ वो कहते हैं राजक हैं मावेस्ट हैं नकसल हैं ये हैं वो हैं पाकिस्तानी हैं और ये कोई अनायास नहीं है ये जान बूच के जिसको अंग्रेजी में बोला जाता है गुड़ कॉप बैड कॉप एक आदमी अच्छी बात कहेगा दूसरा आदमी बुरी बात कहेगा दोनों की बातें चलती रहेंगी ताकि जनता के मन में भ्रहम पैदा हो सके ये खेल बीजेपी कर रही है और ये खेल अब जनता देख चुकी है इसका असर होना बंद हो गया है लेकिन ऐसे सवाल उठने शुरू हुए आपने कहा कि ऐसे किसी लोगों को हमने शामिल नहीं होने दिया जो शामिल हो सकते थे उस लाक में आपको कोई गुंडा भी मिल जाएगा उस लाक में आपको समझधार लोग मिलेंगे उस लाक में आपको कुछ बेसमझ के लोग भी मिलेंगे उसमें आपको अलग-अलग बिचार के लोग मिलेंगे क्योंकि ये किसी एक पार्टी का अंदूलन नहीं है, किसी एक संगठन का अंदूलन नहीं है 11 दिसंबर को जो हुआ वो ये की, वो हुमन राइट दे था अब इस अंदूलन के दौरान हम चौधरी चरण सिंग की बरसी आती है, वो मनाते हैं चौधरी चोटो राम की मनाते हैं, विवेका अनन की मनाते हैं, जो सावितरी बाइप फुले का जैनती भी मनाते हैं तो human rights दे उन्होंने बनाया, एक संग्ठण ने और उस संग्ठण ने अपनी human rights की बात है रखी इसमें क्या बड़ी बात है? बुरी बात तब होती अगर इसान आंदोलन उन मांगों को अपनी मुख्य मांग में शामिल करता आपको लेकर भी सवाल उठे कि आपका नाम चार्च सीट में आ गया है और आपकी सान अंदोलन से भी जुड़े हुए अब आप बताईए जिसका मतलब है कि कोई विक्ति जिसका नाम सरकार किसी चार्च सीट में डलवा दे उसको घर बैट जाना चाहिए आपका नाम कल मैं किसी जुठी चार्च सीट में डलवा दो आपको अरेस्ट ना करूँ आपसे पूछू भी नहीं और इसका मतलब है कल से आप पत्रकार इता बंद कर देंगे जो ऐसा एक इंप्रेशन बनाया गया है कि मैं किसान अंदूलन में आज जुड़ा हूँ उन साथियों को जो जानना चाहते हैं दर्स्तु दिक्कत यह कि मीडिया का एक सेक्शन है जो जानना चाहता नहीं उन्हें सब कुछ पता है लेकिन जान बूच के आँख बंद कर रहे हैं सन 2015 से लेके पिछले पांच साल में अगर मैंने कोई एक मुख्य काम किया है तो केवल और केवल किसान अंदूलन का काम किया है 2015 में टीक्री वाल से 2015 अगस्त में पंजाब के टीक्री वाल से हमने एक ट्रेक्टर मार्च निकाला ये जो फार्म और्डिनस उस वक्त मुदी जिद ला रहे थे उसके बिरुद फिर देश में बहुत बड़ा सूखा पड़ा तो हमने करनाटका से हरियाना तक की यात्रा की साड़े चार हजार किलो मीटर की किसानों की सूखे की दशा के बारे उसके बाद हमने सुप्रेंग कोट में केस डाला है और 2017 में अकिल भारतिय किसान संगर समझ में समीति की स्थापना हुए 2017 से मैं उसके संस्थापकों में से एक हूँ जो की इस अंदुरन के पीछे एक प्रमुक स्रोत है प्रमुक संगठन है उसके संस्थापकों समें से मैं एक हूँ 2017 में, उसके बाद से हमने देश में ना जाने कितनी किसान मुक्ति आत्राएं की, कोई 10,000 किलो मीटर की किसान मुक्ति आत्राएं की, उसके बाद से किसानों के जो भी छोटे बड़े संघर्ष हैं, दिन रात शामिल हों, अब उसमें क्या है कि कुछ लोग बेचारे एक महिना पहले जा गए हैं, उनको लगता है कि अच्छा योग इन जात अब यहां पर आ गए, अब उनका क्या कहूं, नहीं कह सकता हूं, कोई बात नहीं भाई, और दूसरा ये, ये तो संयोग है, कि मैं गाउं में मेरी जमीन है, गाउं में रहता हूं, पिता जी अभी तक गाउं म जमीन ही थी और वहीं उनका दिहान दूआ, लेकिन मान लीजिये मेरा खेती से कोई संब्द ना होता, मान लीजिये मेरे पास जमीन ना होती, तो क्या इसका मतलब है कि मैं किसान आंदूलन में शामिल नहीं हो सकता, गांधी जी चंपारण के आंदूलन का नित्दू करते थ इस तरह के तर्क तब्दिये जाते हैं, जब सारे तर्क खतम हो जाते हैं, कुछ कहने को वच्ता नहीं है, इसलिए इस तरह की बात है की जाते हैं, कोई बात है। वारता जारी है, लेकिन सरकार कदम पीछे खिचने को तयार नहीं है या कानून वापस लेने को तयार नहीं है। कि संसद हमारे साथ है, कुछ भी करवा सकते हैं। दूसरा मैं समझता हूँ, दूसरा चुनाव जीतने के बाद से जो आंकार, जो घमंड आ गया इस सरकार में। वो इतना आधिक है कि अब इन्हें लगता है कि किसी की सुनने की जरूरत नहीं है। नहीं तो आप ही सोची, लोकतंत्र में ऐसा हो सकता है कि ऐसी कोई सरकार हो, तो पचास दिन से लाकों लोग बैठे हैं। और इनके पत्थर सा कलेजा इने को फरक नहीं पड़ता है। ऐसा संभव हो गया। यह इसी लिए है कि इतना घमंड आ गया है। और मैं समझता हूँ कि लोकतंत्र कहीं न कहीं इस घमंड की दवा तो देगा। गमंड की बात हो रही है लेकिन सरकार की तरफ से भी कहा जा रहा है कि इगो प्रॉब्लम इधर भी है। किसानों की तरफ भी। करिब साथ से ज्यादा किसानों की मौत हो गई। अब भी लागतार आप लोग डटे हुए। सुप्रीम कोट को कहना पड़ा कि जो खासकर महिलाएं हैं बुजूर्ग हैं या बच्चे हैं उन्हें कम से कम वापस भेज़ दिया जाए। क्या इस पर आप लोग विचार कर रहे हैं। मतलब क्या सरकार ये कह रही है कि यदि हमारे किसी साथी की मौत हो जाए शाहदत हो जाए तो हमें तंबू उठा के मापस घर चले जाना चाहिए। रही बात महिलाओं बुजूर्गों और बच्चों की। सुप्रीम कोट की भाशा बड़ी विचितर थी। जैसे उनको अपनी इच्छा की विरुद रोका गया है। एक विक्ति दिखा दीजे जिसको इच्छा की विरुद रोका गया है। हम माफी मांगेंगे उसको घर चुड़वाने का इंतिजाम करेंगे। इस तरह की भाशा शुबनी यह नहीं है। बजर्गों और बच्चों के बारे में तो फिर भी कुई कुछ बोल सकता है। यह कहना कि महिलाएं अंदोलन में हिस्सा ना लें। यह कहके सुप्रीम कोट इस देश के सम्विधान का अपमान कर रहा है। इस देश का सम्विधान मेहिला पुरुष को बराबर वोट देता है। बराबर प्रदर्शन की अजादी देता है। तो क्या सुप्रीम कोट कह रहा है महिलाऑं के लिए वो आजादी नहीं है। मुझे बहुत दुख हुआ कि सुप्रीम कोर्ट इस तरह की बातें कहते हैं क्योंकि बहुत बढ़ी कुर्सी है सुप्रीम कोर्ट की चीफ चेस्टिस की इतनी बढ़ी कुर्सी से इस तरह की छोटी बातें आएं यह बहुत दुख की बात है हमारी तरफ से कोई जिद नहीं है हमारी तरफ से कोई अडियल पना नहीं है हम सरकार ने जब जब बुलाया है वारता के लिए चाहे पिछली वारता में कुछ नहीं निकला फिर भी हम गए हैं पंद्रा तारीक की वारता है हमारा संकल्ब सीधा है हम जरूर जाएंगे वारता से कोई इंकार नहीं है वारता में कुछ लिख ले ना लिख ले ये तो सरकार को टै करना है अगली वारता में आप लोग जाएंगे लेकिन इस बीच जो सुप्रिम कोट ने कमीटी बने ये उसे लेकर लगतार सवाल खड़े हो रहे है लेकिन जो कहा जा रहा है कि ओक कमीटी किसानों से बात करेगी लेकिन सुप्रिम कोट ने तो खुद को समझने के लिए बनाया कि किस किसानों के बीच में वारता ससाफल नहीं हो पा रही है इसलिए उनके बीच नेगोशियेट करवाने के लिए हम इस कमीटी को बना रहे हैं ताकि नेगोशियेशन सफल हो सके हैं तो सुप्रिम कोट के वल अगर सुप्रिम कोट ऐसी कोई कमीटी बनाना चाहता जिसमें करें तो हमें बिलकुल स्विकार नहीं है और यह हमने कमेटी बनने से पहले लिखित बयान जारी करके कह दिया था क्योंकि हमारी इस पष्ट मालनेता है कि यह जो विवाद है हमारे और सरकार के बीच में जनता और जन प्रतिनिदियों के बीच में वो जन प्रतिनिदी जो हमा करना चाहते हैं। सुप्रीम कोट के विल एक है। ये बताना की ये कानून सम्वेधानिक है यई नहीं है। जरूर सुप्रीम कोट धुर्जमbles के, हम उसका संवान करते हैं। हम तो उसका इंतिजार कर रहे हैं। मद्यस्ता धा तो तब होती है नहीं जब आपका मेरा जगड़ा हो, हम दोनों किसी तीसरे के पास जाएं कि भई आप कर लीजिए या तीसरा आए और हम कहें हाँ भई आपकी आने से सुलच जाएगा हम पहले दिन से कह रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में जितने भी पेटिशन है एक भी याचिका कोर्ट में नहीं है जिसमें किसी ने कहा हो कि आप मद्यस्ता कर दीजिए एक याचिका वो है जो कहती है कि इन किसानों को उखार दिया जाए, उठा दिया जाए दूसरी याचिका है जो कहती है कि इन कानूनों को खारिच कर दिया जाए मद्धस्ता तो कोई मांगी नहीं रहा तो जो हमने नहीं मांगी सरकार नहीं मांगी किसी याचिका करता नहीं मांगी मुकाम सुप्रिम कोट क्यों कर रहा है और दूसरा कमेटी उपयोगी तब होती है जबकि सिध्धान्त के फैसले लिये जा चुके है अगर सरकार मान लीजे कहती है कि हाँ हम MSP का कानूनी अधिकार देने को तयार है फिर एक कमेटी बनाई जाए कि कानूनी अधिकार कैसे दिया जाएगा कानूनी अधिकार दिया जाएगा ये नहीं दिया जाएगा ये कमेटी कैसे तेह कर सकती है लिकिन उस कमीटी में जो लोग हैं खासकर उनका एक लंबा अनुभा रहा है जो अशोग गुलाटिक, रिसीव है ग्यानिक, बी एसमान, किसानों के नेता है वो और प्रमोज जोशी यह तमाम बड़े नाम हैं तो आप लोग को इन से आपत्ती क्या है पहला तुम्हें बता द जानकार लोग हैं, अनुभवी लोग हैं और तीनों कानूनों के इन से अच्छे वकील हो नहीं सकते हैं इन चारों लोगों ने खुल के पबलिक में तीनों कानूनों को डिफेंट किया है इन पेक्सरकार को डिफेंट करने वाले मुख्य लोग ही यह चार हैं इन्हों ने ड बंदोलन को भटका हुआ, दुराग रही और एक ने तो यहां तक कि मतलब यह बदमाशी कर रहा है, यहां तक कहा गया हमारे बारे में, यह लोग बिलकुल सरकार की टीम में शामिल हो, नेगोसियेशन में हमें क्या इतराज है, सरकार इतको अपने पक्षबे बैठाए, इन त यह चुप कानून को भूल्ड करने की भी बात कही है, और उसके अधार पे कहा गया कि किसान अफने अंदोलन वापस ले आपने घरों की तरफ लौट ने और पिर इस पे चर्चा होगी विचार होगा कि आगे का रास्ता निकलता है, hold के facilates से भी आप लोक संतुश नहीं है। Supreme Court ने वह नहीं कहा है, जो आफ सोचते हैं कि उसके बाते कहेंगे, Supreme Court ने hold किया, उसके बातारे बाते कहें इना, Supreme Court ने stay दिया है, stay का मतलब क्या होता है, stay का मतलब होता है कि जब तक Supreme Court stay को लिफ्ट नहीं करेगा तब तक के लिए स्टे है कब लिफ्ट करेगा अगले सप्ता कर सकता है आज सुप्रीम कोट ने स्टे दिया कलम उठके चले गए जब हम घर पहुंचे तो पता लगा स्टे तो उठ गया अरामसी सेंट्रल विस्था प्रोजेक्ट में यही तो हुआ एक महीना पहले कोट ने स्टे दिया हमारे कई साथियों बड़े खुश होगे सुप्रीम कोट ने स्टे ओर दे दिया है एक महीने में कोट ने जजज्मेंट दिया बिल्कुल ठीक प्रोजेक्ट आगे चला यह तो ऐसी चीज के ओपर उठके चले जा जा लाखों लोग इस बिस्तर उठा लें क्योंकि स्टे मिल गया है जो कि हो सकता है पांच दिन चले हो Σकता है पांच महीने चले हम स्टे मांग में नहीं आए हैं हम इन तीन कानून ko रद करवाने के लिए आये हैं तो सुप्रेम कोट ने स्टे दिया है शुकरिया हमने मागा नही था आपने दे अच्छी बात किया आपने लेकिन इस आधार पे हम उठके चले जाए ये बात पर सुप्रिम कोट ने कहीं भी नहीं है और ये बात बिल्कुत तर्क भी ही नहीं आगे कि आप लोगी रणीतियों को लेकर जो बाते सामने आरे उस पे सवाल उठ रहे हैं जैसा आपने अपने सं जन्वरी के आप लोग के कार्जगरम को लेकर कि 26 जन्वरी का कार्जगरम देश की गणतंतर दिवस का कार्जगरम होता है देश की स्वाभिमान संप्रभूता से जुड़ा है और ऐसे में आप लोग ट्रेक्टर लेकर जब दिल्ली की तरफ जाएंगे तो कहीं स्थीतिया गड़बढ होंगी मैं हरान हूं कि लोग ऐसा सूचते हैं 26 जन्वरी में 26 जन्वरी के दिन तमाम लोग अपने यहां पे तिरंगा लगा के जाते हैं तमाम बच्चे जाते हैं लोग जाते हैं और मैं समस्ता हूं 26 जन्वरी के दिन तिरंगा लेके नागरिक जब निकलते है तो गनतंत्र का मान बढ़ता है, गटता नहीं है हमने 26 जनवरी को जो कहा है वो ये है कि किसान अपनी ट्रेक्टर परेड निकालेंगे हमने कता ही नहीं कहा कि जो रिपब्लिक डे की सरकारी परेड है आधिकारिक परेड है हम उसके अंदर कोई दखल देंगे मैं बिल्कुल स्पष्ट और जुम्मेवारी से आपको बताना चाहता हूँ आधिकारिक परेड या गनतंत्र दिवस से जुड़े किसी भी आधिकारिक पंक्शन में हम किसी तरह का कोई डिस्रप्शन नहीं करेंगे किसी तरह की कोई धावा, हमला, पार्लेमेंट, लाल किला ऐसा कुछ नहीं करना है हम एक शांति पूरवक तरीके से अपनी परेड निकालेंगे और आपको बताओ जवान जो है ये वरती पहने वे किसान है वो जवान जब परेड करता है, किसान जाके उस परेड को डिस्टरब करेगा सवाल ही नहीं होता, तिरंगे का मान सम्वान हम दो इंच बढ़ाएंगे आधा इंच भी कम नहीं करेंगे आगे को लेकर जैसे आपने बता है कि पंदरह तारीक की जो वारता है उसमें शामिल होंगे 26 जन्वरी के कार्थ करम को भी आपने सामने रखा क्या उमीदे हैं और क्या देखते हैं आपकी कब तक चलेगा जैसे बीते दिन हमारी किसानों से बात हो रही थी उनमें से एक किसाने का कि लोहडी हमने मना ली होली भी यही मनाने की तैयारी है तो क्या उतना लंबा खिंसते हुए आप देखते हैं या उमीद है कि बीच में कुछ रास्ता निकलेगा उमीद तो करते हैं कि सरकार को सदबुधी आए उमीद करते हैं कि प्रधान मंतरी का कलेजा थोड़ा सा तो पिंगले इस सचाई को देख के उमीद करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में भी अब देख लिया होगा कि हकीकत क्या है तो उमीद करते हैं कि इस से कुछ रास्ता निकलेगा उमीद है तभी तो यहां बैठे हैं उम्मीद है तब ही तो वारता कर रहे हैं तो उम्मीद है जितना जल्द हो मैं तो प्रधान मंत्री की दुश्टी से भी सोचता हूँ प्रधान मंत्री जितना जल्दी इसको सुल्टा लेंगे उतना उनके लिए राजनेति कुरूप से फायद हिमर्द है दो महिना पहले मान जाते तो अपनी बड़ी भावाई होते लोग उनकी जैजाकार करते हुए जाते प्रदान मंत्री इसको जतना अपने व्यक्तिकत अहम का मामला बना रहे हैं जतना इसको एकदम परसनल, प्रेस्टीज और इज़त का मामला बना रहे हैं वो खुद उनके लिए अच्छा नहीं है तो मेरी उमीद है प्रदान मंत्री के इंदर सरकार और बाकी सब लोग सद बुद्धी आएगी और जल्द से जल्द समाधान करेंगे जहां तक हमारी बात है हम इस संकल्प के साथ बैठे हैं के समाधान करवाकर ही उठेंगे कानून वापिस होंगे तभी हम घर वापिस जाएंगे दो धन्यवाद बातचीत के लिए तो सवाल सुप्रिम कोट के फैसले पे है सरकार की नियत पे सवाल है लेकिन संकल्प द्रिड है कि जब तक कानून वापस नहीं होते कि जब तक कानून वापस नहीं होते